नमस्कार, मेरा नाम है अंजलि योगी और आप देख रहे हैं Pradesh Today और इस वक्त हम मौजूद हैं भोपाल की भारतीय जनता पार्टी के मीडिया सेंटर में और हमारे साथ बीजेपी प्रवक्ता सत्येंद्र कुमार जैन चौधरी जी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। हम उनसे बात करेंगे कि लोकसभा चुनाव का जो महापर्व 19 अप्रैल को पहले फेज़ में शुरू हो चुका है वोटिंग का, तो उसको लेकर बीजेपी की क्या रणनीति है, किन मुद्दों को लेकर वो आगे है और क्या कुछ खास इस बार होने वाला है लोकसभा चुनाव के लिए, तो हम इनसे बात करेंगे। जैसे कि 24 अप्रैल को नरेंद्र मोदी जी यहाँ पर आने वाले हैं दौरा करने के लिए, तो क्या कुछ खास तैयारियाँ पहले उनके आने को लेकर की गई हैं और क्या मुद्दे हैं जिनको लेकर बात की जाएगी इस रैली में?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी सतत सदैव जनसंपर्क के जन कल्याण के कार्य करती रहती है और लोकतंत्र में चुनाव एक महायज्ञ मानती है, अश्वमेध यज्ञ मानती है। और भारतीय जनता पार्टी ने जिस प्रकार से प्रथम चरण में हमारे समस्त कार्यकर्तागण और राष्ट्रीय नेतागण से लेकर प्रदेश के नेतागण सबने अपनी अपनी आहुति दी है। अब ये दूस, दूसरा चरण भी छब्बीस तारीख को होने वाला है और उसके बाद अन्य चरण रहेंगे। और जिस उसी श्रृंखला में भोपाल में चौबीस अप्रैल को भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री, जिनको हम ना भूतो न भविष्यति प्रधानमंत्री कह सकते हैं, उनके कार्यकाल में इस प्रकार के हिस्टोरिक डिसीजंस लिए गए कि जो वर्ल्ड के अंदर हम भारत की छवि देखते हैं वह हुई है। तो निस्संदेह जब वो भोपाल आ रहे हैं तो उससे हम सभी कार्यकर्ताओं को अनंत ऊर्जा मिलती है, विजय के मंत्र मिलते हैं। और जिस प्रकार जब वो भगवान रूपी जनता से आशीर्वाद लेते हैं, भोपाल की जनता से आशीर्वाद लेंगे, उनके साथ में बात करेंगे, संवाद करेंगे, तो एक एक इलेक्ट्रीफाइंग एटमॉस्फेयर तैयार होता है और जो इससे कि जन जन के अंदर जाएगा। और निसंदेह जब चार जून को ईवीएम की काउंटिंग होगी, उस काउंटिंग के बाद प्रस्फुटन होगा उसमें से और भारतीय जनता पार्टी को ये भगवान रूपी जनता पुनः 400 से अधिक सीट देगी। 400 कमलों की माला को खिलाया जाएगा प्रधानमंत्री मोदी जी के गले में डालने के लिए। एक एक कार्यकर्ता और मध्य प्रदेश की जनता लालायित है। भोपाल में माननीय प्रधानमंत्री जी के आने से एक एक कार्यकर्ता को ऊर्जा और विजय श्री के मंत्र मिलेंगे।
सर, इस बार प्रज्ञा ठाकुर जी का टिकट काटकर आलोक शर्मा जी को प्रत्याशी बनाया गया है, जबकि विधानसभा चुनाव में कुछ खास प्रदर्शन उनका नहीं रहा, तो आपको क्या लगता है कि वो वोटरों वोटर्स जो हैं उनका मतलब मतदान प्राप्त कर सकेंगे, उनका सहयोग उनको मिलेगा जीत में?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक कैडर बेस्ड पार्टी है, विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है। हमारे यहाँ सिस्टम है, एक संगठन है, उसके द्वारा चलती है। और पार्टी के एक पार्लियामेंट्री बोर्ड है, प्रदेश की चुनाव समिति है, केंद्रीय चुनाव समिति है। सभी प्रदेश के या देश के अंदर जितने भी सांसद हैं उनका चयन टिकट का किसको देना है किसको नहीं, ये सब वहाँ से ही चयन होता है। और उसी के आधार पर अब जो चयन हुआ है तो आलोक शर्मा जी हमारे यहाँ अभी वर्तमान में प्रत्याशी हैं और पार्टी ने ये सारे जो आपके मन में शंकाएं हैं इन सभी समीकरणों पर विचार किया है, उसके बाद में उनका नाम आया है। तो निसंदेह और एक सभी कार्यकर्ता एक ही स्वर में कमल को जिताने के लिए जा रहे हैं। जिस प्रकार से प्रधानमंत्री मोदी जी ने हम सभी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को आह्वान किया था कि आप जब बूथ लेवल पर भी जाइए, जो हमारा बूथ लेवल पर बयालीस लाख से ज़्यादा कार्यकर्ताओं का मध्य प्रदेश में एक कैलाश पर्वत है, हम सभी को यही संबोधित करके उन्होंने विजय का मंत्र दिया था कि आप बूथ लेवल तक जाएँ और आप ये सोच के जाइएगा जनता के बीच में जनता का आशीर्वाद लेने की कमल आपके यहाँ से प्रत्याशी है, कोई नाम विशेष नहीं। तो चाहे वो उस पहले साध्वी प्रज्ञा जी हों या उसके पहले आलोक संजर जी हों या पहले कैलाश जोशी जी भी यहाँ से पूर्व मुख्यमंत्री रहे, वो भी सांसद रहे हुए हैं और उमा भारती जी भी रही हैं। तो ऐसे अनेक लोग जो हैं, सभी लोग कमल के पुष्प हैं और अभी भी जो कमल पुष्प के भांति हमारे आलोक शर्मा जी को टिकट मिला है और निसंदेह सभी के सभी, चाहे वो प्रज्ञा जी भी हों, हमारे पूर्व जो सांसद हैं वो अभी, और सभी भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ता भोपाल के अंदर कमल खिलाने में, कमल को जिताने में, भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी आलोक शर्मा जी को जिताने में अपनी आहुति दे रहे हैं। और निसंदेह भारत जहाँ जहाँ भी हमने देखी काफ़ी सारी जगह टिकट बदले हैं, तो उसमें जो भारतीय जनता पार्टी का रणनीति होती है और हर जगह पर हर कार्यकर्ता कमल को मान करके कमल लड़ रहा है, उनका प्रत्याशी कमल है। और इस बार हर बूथ पर 370 से ज़्यादा वोट मिलने वाले हैं और 400 पार होगा। अप्रतिम और भोपाल मध्य प्रदेश की 29 की 29 लोकसभा सीट भारतीय जनता पार्टी को भगवान रूपी जनता आशीर्वाद देने के लिए लालायित है।
सर, विधानसभा चुनाव 2023 में लाडली बहना योजना को एक बहुत बड़ा फैक्टर माना जा रहा था कि कहीं ना कहीं चुनाव जीतने का जो है वो लाडली बहनों को उसका श्रेय दिया जा रहा था। तो और अभी महिला दिवस पर आठ मार्च को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सिलेंडर के दाम में कमी की है, तो क्या ये चुनावी लॉलीपॉप है या महिला को साधने का मतलब एक समझ कह सकते हैं कि महिला को साधने के लिए ये सब जो चुनावी लॉलीपॉप दिया गया है?
देखिए, महिलाओं को भारतीय जनता पार्टी बोलती है नारायणी मानती है और हमारे यहाँ कहा गया यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, यत्र नार्यस्तु न पूज्यन्ते तत्र सर्वता अफला, या नास्ति मात्र समम छाया, नास्ति मात्र समम त्राण, नास्ति मात्र समप्रिया, नास्ति मात्र समागति। तो माँ को हमारे यहाँ भगवान और नारायणी का दर्जा दिया हुआ है और उसी को मानते हुए प्रधानमंत्री मोदी जी ने महिला सुधार में, महिला सशक्तिकरण में सैकड़ों कार्य किए। आज सेना के अंदर भी महिलाएं आ गई, पहली बार हो रहा है भा, ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हो रहा है। और जो आपने कहा कि चाहे लाडली बहनें हो, चाहे लखपति दीदी हो, एक करोड़ लखपति दीदी देश में, हमारा लक्ष्य है कि तुम तीन करोड़ बना रहे हैं। और जिस प्रकार से आज हमारी बहनें फाइटर जेट उड़ाती हैं, वो पाए महिला पायलट हैं, और इसी पर आप जो अनेक कार्य ऐसे पहली बार हुए हैं और उसी श्रृंखला में जो आप कह रहे हैं हम सदैव करते हैं, हम चुनाव के लिए नहीं करते हैं। महिला उत्थान हमारा, हमने चार जात, चार जातियाँ हमारे मोदी जी ने कहा है चार जातियाँ हैं, गरीब, युवा, किसान और महिला। तो गरीब ज्ञान जिसको कहते हैं, और नारी सशक्तिकरण का जो मंत्र है हम लोग साधते हैं, हम नारी को नारायणी मान करके पूजा करते हैं। और जो हमारे यहाँ चाहे वो लाडली बहना योजना हो या नारी शक्ति वंदन अधिनियम, सोचिए ये जितने इंडिया अलायंस के दल हैं आपस में लड़ते रहे। जब नारी शक्ति वंदन का अधिनियम यूपीए की सरकार में आया था, कांग्रेस की सरकार थी, तब भी हमारी भारतीय जनता पार्टी थी, हमने इस बिल का समर्थन किया था। लेकिन आज जो राहुल गांधी जी है और ये सब जो आपस में एक जो एक दूसरे के गलवैयाँ कर रहे हैं, जो इंडिया अलायंस है, इन लोगों ने जाकर के ही आरजेडी ने और समाजवादी पार्टी ने जाकर के उस बिल का विरोध किया था, उसको बिल में जाके फाड़ दिया था पर्चे, उसके जो पेपर फाड़ दिए थे बिल के। तो आप सोचिए ये किस मुँह से आज जाते हैं वो माताएँ बहनें, और जो राहुल, राहुल गांधी कहते हैं, राहुल गांधी जी क्या कहते हैं, वो हिंदू धर्म की शक्ति से लड़ रहे हैं। तो देखिए उनकी लड़ाई भाजपा से होना चाहिए थी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से होना चाहिए थी, लेकिन वो शक्ति से लड़ रहे हैं। और आप शक्ति क्यों होती है? माँ दुर्गा, हम महिलाओं को उस माँ दुर्गा का रूप मानते हैं, उनमें माता लक्ष्मी का रूप मानते हैं, माता सरस्वती का रूप मानते हैं। तो आप सोचिए लक्ष्मी से लड़ने वाले कौन है? राहुल गांधी हैं। दुर्गा से लड़ने वाले राहुल गांधी हैं, माताओं से लड़ने वाले राहुल गांधी हैं। ये किस प्रकार की राजनीति जा रही है? हमारी माताएँ बहनें इस बार नारायणी का रूप बन करके यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। जो कहा है जब जब पाप होता है उस समय भगवान अवतार लेते हैं, नारायणी अवतार लेती हैं। और इस बार वो नारायणी जो माताएँ बहनें हैं, हमारे देश के अंदर लगभग सैंतालीस करोड़ से ज़्यादा माताएँ बहनें हैं, हमने उनके तीन तलाक, माता मुस्लिम बहनों के तीन तलाक से मुक्ति दिलाई है। हमारी जो सैकड़ों कार्य हमने महिला सशक्तिकरण में किए हैं, लाडली बहना हो, जो सिलेंडर है, उज्ज्वला गैस के साढ़े दस लाख से ज़्यादा, साढ़े दस करोड़ से ज़्यादा कनेक्शन है, इसी प्रकार चार करोड़ घर हैं, तो आप पचास करोड़ से ज़्यादा बैंक अकाउंट में फिफ्टी सिक्सटी परसेंट के करीब करीब के तो माताओं बहनों के बैंक अकाउंट खुलवाए। तो ये सारी माताएँ बहनें नारायणी बनकर के ईवीएम में बटन दबाएंगी और ये जो इस तरीके का ये जो अधर्म की है, जो जो पाप उत्पन्न कर रहे हैं जो लोग, उनका संहार करेंगी हमारी माताएं बहनें और भारतीय जनता पार्टी को असीम आशीर्वाद दे के चार सौ पार का संकल्प भी पूरित कराएंगे।
सर, जैसे कि अभी अंबेडकर जयंती पर भाजपा ने अपना मैनिफेस्टो है वो जारी किया था, तो उसमें मुफ्त बिजली, राशन, महिलाओं की सुरक्षा, बेरोजगारी और नई शिक्षा नीति, तमाम सारी चीज़ें उसमें मतलब आई थी कि हम ऐसा करेंगे, ऐसा उन्होंने ऐलान किया था। तो लेकिन अभी जो पहले फेज़ में जो वोटिंग हुई है उन्नीस अप्रैल को, तो शहडोल में, सीधी में आदिवासी जो वर्ग है कहीं ना कहीं वो मुखर हो गया है, ग्रामीण वर्ग मुखर हो गया है और उन्होंने वोटिंग सीधी शहडोल में कहीं पाँच वोट डले हैं, कहीं पंद्रह वोट डले हैं। तो मतलब इस पर आप क्या कहना चाहेंगे कि क्या कहाँ कमी रह गई है बीजेपी के कार्य करने में, ज़मीनी स्तर तक वो नहीं पहुँच पाई है जिससे लोगों ने वोट डालने से बहिष्कार उसका किया है, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बहिष्कार जो है या जो कम प्रतिशत हुआ है यह बात सही है, लेकिन कम प्रतिशत पिछले लोकसभा चुनाव के परिप्रेक्ष्य में कम हुआ है। अभी इसको चुनाव आयोग को आकलन करना होगा और मैं तो ये मानता हूँ कि जितना भी ये मत प्रतिशत हुआ है इसमें कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के हमारा जो बयालीस लाख कार्यकर्ता है बूथ लेवल का, उन सबने इस महाकुंभ में अपनी आहुति डाली है और प्रथम चरण में जितना भी मतदान हुआ है उसमें कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ता की मेहनत है, अन्यथा ये भी शायद मुझे लगता है कि ये जो मत प्रतिशत है ये भी कम होता। लेकिन आपने जो कहा, ये मैं तो आपके चैनल के माध्यम से कहूँगा कि मतदान के प्रति उदासीनता नहीं होना चाहिए हमारे भारतीयों में, क्योंकि मतदान ही एक हम महायज्ञ महाकुंभ है और आप लोकतंत्र में कहते हैं, लोकतंत्र में to the people, by the people, of the people, for the people की जो बात होती है, डेमोक्रेसी की बात होती है, गवर्नमेंट की बात होती है, ये वही समय है कि to the family, by the family, of the family, for the family वाली जो पार्टियां हैं उनको परास्त करने के लिए, उनकी विचारधारा का समूल नाश करने के लिए, उनको पराजित करने के लिए एक अच्छा समय होता है लोकतंत्र में, और लोकतंत्र के माध्यम से ही जवाब देना चाहिए ऐसी पार्टियों को। मैं आपके माध्यम से मध्य प्रदेश के समस्त मतदाता बंधुओं से, भारत के समस्त मतदाता बंधुओं से यही विनम्र आग्रह करता हूं कि वो आएँ और लोकतंत्र के इस महायज्ञ में अपनी आहुति दें, अपने मताधिकार का प्रयोग करें। मतदान ना करें, वो उनका अधिकार है मत देना, और वो मत दें जो राष्ट्र रक्षा के लिए दें, वो आप महिला सशक्तिकरण के लिए दें, वह सेना के सम्मान के लिए दें, वह सर्जिकल स्ट्राइक के नाम पर दें, धारा 370 हटाने के नाम पर दें, माताओं बहनों को, मुस्लिम बहनों का जो तीन तलाक के नाम पर दें, जो हम डीबीटी के द्वारा हमने जो भ्रष्टाचार को ख़त्म किया है, नहीं तो ये एक रुपये की जगह पचासी पैसे तो कांग्रेसियों के जेब में जाते थे। प्रधानमंत्री जब राजीव गांधी जी थे तब कहते थे वो, तो आज हमने जो डीबीटी के माध्यम से लगभग 33 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा की राशि भेजी है, उसमें से मात्र 15% ही लाभार्थियों को पहुंचती, 85% राशि तो कांग्रेसी और कांग्रेस के लोग खा जाते।
सर, जैसे कि अभी क्या है कि सर लोकसभा चुनाव का टाइम चल रहा है, तो बहुत सारे प्रवक्ता, बहुत सारे जो कार्यकर्ता हैं वो कांग्रेस से बीजेपी में दामन थाम रहे हैं, कांग्रेस से बीजेपी की तरफ उनका रुख हो गया है। लेकिन अभी इसी बीच कमलनाथ के बहुत खासे माने जाने वाले विक्रम अहके ने एक हफ्ते दो हफ्ते पहले बीजेपी को ज्वाइन किया और बीजेपी में रहते हुए उन्होंने अपना वीडियो जारी संदेश दिया है, वीडियो संदेश दिया और उनमें उसने उसमें उन्होंने ये बात कही है कि नकुलनाथ को वोट दें और मुझसे बड़ी गलती हो गई कि मैंने बीजेपी को ज्वाइन कर लिया, मेरा दम बीजेपी में आने के बाद घुट रहा है।
देखिए देखिए वो तो सब छिंदवाड़ा का मतदान हो चुका है और वो कोई इतना बड़ा मुद्दा नहीं है, लेकिन मैं बता दूं, फिर भी आपने प्रश्न किया तो मैं जवाब दे देता हूं कि सबसे पहले तो उसी दिन अगर जब वीडियो जारी हुआ तो क्यों कमलनाथ और नकुलनाथ जो कह रहे थे कि सारे आदिवासी गद्दार हैं, उनको बिका हुआ बताया था, ये विक्रम अहाके को बिका हुआ अकेला नहीं बताया था, पूरी जनजाति को बिका हुआ बताया था।
इस पर आप क्या कहेंगे?
तो जैसा विक्रम अहाके ने वीडियो जारी किया था, ऐसे ही भी एक वीडियो कमलनाथ नकुलनाथ जी को जारी करना था और कमलनाथ जी को जारी करना था, लेकिन उन्होंने नहीं किया। और मैं बताऊँ, ये जनजाति वर्ग के साथ में सब सदैव आघात करते हैं। और उसके बाद भी अगर विक्रम अहाके अभी मान लीजिए अभी तो कहाँ हैं मुझे, लेकिन कमलनाथ जी और नकुलनाथ जी ने अभी इतने तीन दो तीन दिन हो गए, चार, उसमें भी एक वीडियो जारी नहीं किया कि हम जनजाति वर्गों से क्षमा मांगते हैं, हमने उनको जनजाति वर्ग को कमलनाथ नकुलनाथ जी ने गद्दार कहा था, बिका हुआ कहा था। तो अभी मैं आपके चैनल के माध्यम से कहता हूँ कि नकुलनाथ जी अगर आप सुन रहे हो, कमलनाथ जी अगर आप सुन रहे हो, हमारे Pradesh Today की बात सुनिए और आप अभी तत्काल एक वीडियो जारी करिए माफ़ी मांगते हुए कि आपने गलत बात कही थी, पूरे जनजाति वर्ग का अपमान किया था, आपने जनजाति वर्ग को गद्दार कहा था, आपने जनजाति वर्ग को बिका हुआ कहा था, जिसकी शिकायत हमने चुनाव आयोग में की है, वो चुनाव आयोग में चल रहा है, संज्ञान लिया हुआ है। तो आप सबसे पहले तो एक वीडियो डालिए कि हमने जो जनजाति वर्ग को गद्दार कहा है उससे हम क्षमा मांगते हैं। कमलनाथ जी, नकुलनाथ जी, आप सुनिए और क्षमा मांगिए।
सर, राहुल गांधी ने विधानसभा चुनाव के समय में भारत जोड़ो यात्रा की थी और उसके बाद लोकसभा चुनाव के पहले उन्हें भारत जोड़ो न्याय यात्रा की है, तो आपको क्या लगता है कहीं ना कहीं क्या बीजेपी को इससे कुछ नुकसान हो सकता है, उनके वोट कट सकते हैं?
देखिए, वो कांग्रेस जो यात्रा कर रही है, कांग्रेस जोड़ो यात्रा होना चाहिए था, लेकिन कांग्रेस छोड़ो यात्रा रही। और जो कांग्रेस छोड़ो यात्रा रही या न्याय यात्रा रही, तो राहुल गांधी जी मतलब भारत के वह सबसे असफल व्यक्तित्व हैं, असफल राजनेता हैं। उनको राजनीति में पता, राजनीति का, भारत की संस, संग, संस्कृति का ज्ञान नहीं है, भान नहीं है। और आप देखिए जहाँ जहाँ से राहुल गांधी जी आए थे, चले थे, और जो पहली यात्रा की बात कर रहा हूँ, उसके बाद विधानसभा चुनाव हुए मध्य प्रदेश में, जहाँ जहाँ चरण पड़े राहुल के, वहाँ वहाँ कांग्रेस का बंटाधार हुआ। 21 से अधिक सीटों पर कांग्रेस की पराजय हुई थी। और इस बार जब इन्होंने जो न्याय यात्रा को तो मैं कतई नहीं, कदापि नहीं कह सकता, ये अन्याय यात्रा ही है कि लाखों कांग्रेसी कार्यकर्ता कांग्रेस त्याग दिए हैं, बड़े-बड़े नेताओं ने कांग्रेस को तिलांजलि दी है, तो कांग्रेस अपने नेताओं को ही न्याय नहीं कर पा रही। हो मतलब वो कैसे करेगी न्याय, न्याय देश के साथ में? अरे भाई, जब आप अपने राजनेताओं के साथ न्याय नहीं कर पा रहे, जब आप भगवान राम के साथ न्याय नहीं कर पाते हो, राम मंदिर के साथ न्याय नहीं कर पाते हो, जब आप हिंदुओं को आतंकवादी बताते हो तो हिंदुओं के साथ न्याय नहीं करते हो, जब आप हिंदुओं पूरे शक्ति द्रोह बोलते हो, शक्ति से आप लड़ रहे हो, तो आप माताओं बहनों का से न्याय नहीं कर रहे हो, तो आपका न्याय पूरा असफल है। और जो आपने न्याय पत्र अभी लागू किया है, आपने देख जारी किया था कांग्रेस ने, वो भी झूठ का पुलिंदा है। अरे इतने बड़े वाले हैं ये लोग कि ये भारत के फ़ोटो नहीं मिले तो ये थाईलैंड का फ़ोटो ले आते हैं, और एक झील है अमेरिका की, उस झील का फ़ोटो ले आते हैं। तो ऐसा तो ये फेक है, झूठ के पुलिंदा है, ये मतलब फर्जी लोगों की पार्टी कांग्रेस कह सकते हैं, क्योंकि फर्जी फ़ोटो लगा रही है कांग्रेस। राहुल जी, आप अगर सुन रहे हैं तो सुन लीजिएगा कि कांग्रेस फर्जी फ़ोटो यूज़ कर रही है भारत में। भारत का चुनाव हो रहा है, भारत में ही थाईलैंड का फ़ोटो क्यों यूज़ किया जा रहा है? अमेरिका से फ़ोटो लेके आ रहे हो आप झील का, तो फर्जीवाड़ा आप कर रहे हो। उसके बाद क्षमा भी नहीं मांगी। उस जो मैनिफेस्टो आपने लेके आए हो न्याय पत्र, कम से कम उसमें भैया छोड़ गए उसके फ़ोटो तो दूसरी लगा लेते, अब कम से कम इतना ही न्याय कर देते। अगर इतने न्याय की बात हो रही है तो न्याय तो वो तब माना जाता। मैं कहता हूँ कि कांग्रेस अगर अपने मैनिफेस्टो में वो जो दो बुहार के फ़ोटो लगे हुए हैं उन फोटो को त्याग कर दे और दूसरे फोटो लगा ले। लेकिन आज कितने दिन हो गए कांग्रेस के न्याय पत्र को आए हुए और वो सभी जगह दिखा रहे हैं सारी मीडिया को। इनको तो चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए, शर्म की बात है ये।
सर, 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा अयोध्या में हुई है, पूरा देश उससे हर्ष और उल्लास का माहौल पूरे देश में रहा है, लेकिन कांग्रेस उस तारीख पर राम जी के प्राण प्रतिष्ठा वाला जो दिन है कहीं ना कहीं नकार रही थी कि उस दिन नहीं होना चाहिए और कई बार बीजेपी इस प्रकार के आरोप लगते रहे कि वो धर्म की राजनीति करती है, धर्म दिखाकर वोटरों को अपने अंडर लेना चाहती है, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, कांग्रेस ही है जो विमुख होती जाती है। हमारी पंचनिष्ठाओं में है राष्ट्रीय एकता और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद। तो राष्ट्रीय एकात्मकता और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद की बात है। भगवान राम सनातन के संवाहक हैं। जब रोम को ईसा मसीह के नाम से जाना जाता है और मक्का को जो है भगवान पैगंबर मोहम्मद साहब के नाम से जाना जाता है। बड़ा दुख की बात है कि अयोध्या के अंदर भगवान राम का जन्म हुआ, लेकिन अयोध्या को भगवान राम के नाम से नहीं जाना जाता था, फैज़ाबाद के नाम से जाना जाता था। उसको भी हमें अयोध्या करने का सौभाग्य भारतीय जनता पार्टी की सरकार को मिला। हमने पूरा सहयोग दिया सुप्रीम कोर्ट को। भव्य भव्य दिव्य नव्य मनोज्ञ रम्य मनो भगवान राम का मंदिर 500 वर्ष के बाद में बना। उसमें एक एक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ने आहुति डाली, अक्षत वितरण किए। लेकिन अभागे तो वो हैं जिनको ये सौभाग्य से, इनको तो एक तो निमंत्रण मिलना ही नहीं था। अगर जिन किसने उनको निमंत्रण नहीं देना चाहिए था ऐसे लोगों को जिन्होंने तो भगवान राम को माना ही नहीं, काल्पनिक बताया और हमेशा काल्पनिक बताया सभी भगवानों को। वो सनातन की हमेशा निंदा करते हैं, सनातन से लड़ने वाले लोग हैं। तो आप सोचिए, इनको जो है त्यागपत्र दे, उनको वहाँ देना ही नहीं था आमंत्रण का पत्र, और आमंत्रण का पत्र ठुकराया, लेकिन इनको रोम प्यारा लगता है। रोम सात समुंदर पार। सोनिया गांधी जब राष्ट्रीय अध्यक्ष थी तो दो दो प्रतिनिधि भेजे थे और पोप फ्रांसिस के लिए पत्र भी लिखा गया था कि धन्यवाद, हम मैं नहीं आ पा रही हूँ सोनिया गांधी जी, उनका स्वास्थ्य गड़बड़ है। लुइस फेलेरियो को भेजा था, मार्गरेट अल्वा को भेजा था, लेकिन यहाँ पर बगल में अयोध्या है, उस अयोध्या में नहीं जा पाए। पत्र लिख करके बोलते हैं कि हम ये निमंत्रण अस्वीकार करते हैं, ठुकराते हैं। तो देखिए, कांग्रेस तो ऐसी है जिनके ज्ञान चक्षु फूटे हैं, राम उन्हें लगते झूठे हैं, झुटलाते राम के मर्म को, घायल वे कर रहे धर्म को, आस्था के प्रति निर्मोही हैं, सबके सब हरिहर द्रोही हैं, सबके सब सनातन द्रोही हैं, सबके सब राम द्रोही हैं, सबके सब शक्ति द्रोही हैं। ऐसे शक्ति द्रोहियों को, राम द्रोहियों को हमें पढ़ने को गरुड़ पुराण, हम पढ़ने को उन्हें गरुड़ पुराण दें, उनको गरुड़ पुराण देते हैं और मानते। अब आप बाद में अभी देखिएगा काल नेमी बन जाते हैं ये लोग, कलयुगी काल नेमी, या मुँह में राम बगल में छुरी। अब सबके अब, अब सब राम राम जप रहे हैं, राम राम जप रहे हैं, तो क्यों जप रहे हैं? क्योंकि इनको लग रहा है डर। और राम मंदिर जो व्यक्ति गया कांग्रेस का, उसको छः साल के लिए निष्कासित कर दिया। तो इस तरीके की दो अर्थी सब काम करने वाली कांग्रेस है, भारत की जनता जानती है।
सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Pradesh Today के दर्शकों के लिए भी बहुत धन्यवाद, उनका सादर अभिनंदन है।
तो हम सुन रहे थे बीजेपी प्रवक्ता satyendarjainchowdhury जी को, जिन्होंने हमें बताया कि बीजेपी ने इस बार लोकसभा चुनाव के लिए अपनी पूरी कमर कस ली है और 400 पार का जो नारा बीजेपी दे रही है, इस बार वो 29 की 29 लोकसभा सीट पर कब्जा करना जो चाहती है, तो कहीं ना कहीं वो बिल्कुल कमर कसकर तैयार है इस चीज़ के लिए कि इस बार की 29 लोकसभा सीट अपने कब्जे में कर लेगी। मैं अंजलि योगी, कैमरा पर्सन शिवांग द्विवेदी के साथ Pradesh Today.